नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel the knowledge plaza में। उम्मीद करता हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, ये हमारा the knowledge plaza premier league चल रहा है, जो कि आपके एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। ये आप लोग भी समझ चुके होंगे। अब जो लोग हमारे साथ शुरुआत से इसमें जुड़े हुए हैं वो लोग समझ रहे होंगे कि ये कितना इम्पोर्टेंट है। और जो लोग अभी पहली बार जुड़े हैं उन लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग अपना सिलेक्शन चाहते हैं तो ये जो हमारी पचहत्तर सौ क्वेश्चन की सीरीज चल रही है, जिसको कि आगे आने वाले समय में और भी बढ़ा दिया जाएगा, वो आप लोग शुरू से और अभी जहाँ तक हो गई है वो देख लीजिए, ठीक है। और इसका पीडीएफ हमने आपको पहले से ही प्रोवाइड कर दिया है, और जिन लोगों को नहीं मिल पाया वो लोग टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ करके पीडीएफ इनका डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो अब ये क्लास शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर पहली बार आए हुए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन उनको समय से मिल जाएं और वो अपनी तैयारी अच्छे से कर सकें, ठीक है। तो चलिए अब आज का जो है टेस्ट शुरू करते हैं। टेस्ट शुरू करने से पहले आप लोग पिछले टेस्ट में ये सब कर चुके हैं, ठीक है। पचास क्वेश्चन तक आप लोग कर लिए थे, अब आज यहाँ से शुरू कर रहे हैं, ठीक है। इक्यावन नंबर जो क्वेश्चन है वो यहाँ से आप लोगों का शुरू हो रहा है। पहला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अपक्रिया से सोडियम क्लोराइड और जल बनाते हैं, यह कौन सी अपक्रिया है? आप लोग अगर पढ़े हैं कहीं पे भी, अगर आप लोग तैयारी किए हुए हैं तो आप लोग यहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हैं और अपनी तैयारी देख सकते हैं कि कैसी आपकी तैयारी हो गई है। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अपक्रिया से, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे, इसको थोड़ा नीचे कर दें, सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अपक्रिया से सोडियम क्लोराइड और जल बनाते हैं, यह कौन सी अपक्रिया है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? आप लोगों को केवल दस सेकंड का समय मिलता है आंसर देने के लिए, उसके बाद आप लोग अगर सही है तो आप लोग मिला सकते हैं और गलत है तो आप लोग उसको सुधार सकते हैं, ठीक है। इसका ऑप्शन क्या सही होगा? इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, ठीक है। उदासीनीकरण ये रिएक्शन होती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे आप लोग, किसी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन के अनुपात का बढ़ना क्या कहलाता है? कोई भी रासायनिक क्रिया होती है, कोई भी रासायनिक अभिक्रिया होती है, उसमें ऑक्सीजन का अगर अनुपात बढ़ रहा है तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? अपचयन अभिक्रिया, उपचयन अभिक्रिया, ऊष्मा शोषी अभिक्रिया या फिर विस्थापन अभिक्रिया। तो जब ऑक्सीजन के अनुपात अगर किसी भी रासायनिक क्रिया में बढ़ता है तो आप लोगों को पता होना चाहिए वो उपचयन अभिक्रिया होती है, ठीक है, उपचयन अभिक्रिया वो होती है। तो इसका राइट आंसर क्या है? बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। इसमें आपके कितने क्वेश्चन रहेंगे? तो इसमें आपके जो है 25 क्वेश्चन रहेंगे और टाइम कितना रहेगा? तो 15 से 20 मिनट आपका समय रहेगा। इतने अगर आप लोग इतना समय रोज़ दे देते हैं हमको तो आप लोग अपना समझ सकते हैं कि आप लोग सिलेक्शन के करीब जा रहे हैं, ठीक है। 15 से 20 मिनट एक टेस्ट का, और जो दूसरा टेस्ट होगा उसके लिए भी आप लोग 15 से 20 मिनट, ठीक है, मतलब 30 से 40 मिनट आप लोग रोज़ अगर यहाँ पे देंगे आके, और उसके बाद तुरंत इसको 10 से 15 मिनट में रिवीजन कर लेंगे तो आप लोगों का सिलेक्शन अच्छी जगह हो सकता है, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा आपको कितना टाइम देना है हमको, आपको ज़्यादा से ज़्यादा आपका 50 से 60 मिनट का समय देना है, और जितने क्वेश्चन हम आप यहाँ पे करा रहे हैं आपको, वो आपको सब कुछ रिवीजन करना है उतने में ही, और उतने में ही आपकी ये वीडियो भी दिख जाएगी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? निम्न में कौन ऑक्सीकरण नहीं है, इनमें से कौन ऑक्सीडेशन नहीं है? तो अवक्षेपण आपका ऑक्सीडेशन नहीं है, ठीक है। भोजन का पचना भी ऑक्सीडेशन होता है, श्वसन भी और दहन भी। अगला क्वेश्चन, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की संख्याओं के योगफल को क्या कहते हैं? न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की संख्याओं के योगफल को क्या कहते हैं? आप लोगों को, सभी लोगों को पता होगा, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की संख्याओं के योगफल को हम लोग क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? सभी लोग आंसर देंगे और क्लास को शेयर कर देंगे, ठीक है। क्लास को आप लोग शेयर कर देंगे और कमेंट करते रहेंगे आप लोग, जिससे हमें पता चल सके कि कौन-कौन यहाँ पर आंसर दे रहा है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? द्रव्यमान संख्या, ठीक है, मतलब मास नंबर। मास नंबर किसको कहते हैं? तो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के संख्याओं के योगफल को। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में किस परमाणु के नाभिक में न्यूट्रॉन नहीं होता है? ऑप्शन हीलियम, ट्राइटियम, हाइड्रोजन या फिर लिथियम। इनमें से किसके परमाणु के नाभिक में न्यूट्रॉन नहीं होता है? तो आप लोगों को पता होगा हाइड्रोजन के नाभिक में न्यूट्रॉन नहीं होता है, ठीक है, न्यूट्रॉन नहीं होता है। अगला क्वेश्चन आप लोग देखेंगे, यहाँ पे आप लोग कैसे यहाँ पे देख सकते हैं, M is equal to N plus P, इसका फॉर्मूला होता है, मतलब mass number is equal to neutron plus proton, ठीक है। यहाँ से आप लोग चाहें तो इसको निकाल भी सकते हैं।
अगला क्वेश्चन आप लोग देख लेंगे। इस 56 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, प्रोटॉन की खोज किसने की थी? तो प्रोटॉन की खोज सब लोगों को पता है। यहाँ पे एक ट्रिक है, ईंट पर नाच, ठीक है, ईंट पर नाच मतलब इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? तो थॉमसन ने की। E for electron, T for Thomson, आप लोग लिख सकते हैं जिसको नहीं पता है। और प्रोटॉन, पी फॉर प्रोटॉन और आर फॉर रदरफोर्ड, ठीक है। प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड ने की और न्यूट्रॉन की खोज किसने की? तो चैडविक ने की। यहाँ पे क्या किसका पूछ रहा है? प्रोटॉन की खोज। तो प्रोटॉन की खोज पर मतलब प्रोटॉन रदरफोर्ड, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देखेंगे, विरंजक चूर्ण क्या है? विरंजक चूर्ण जो होता है वो क्या होता है? तत्व, यौगिक, मिश्रण या फिर विलयन। विरंजक चूर्ण क्या होता है? इनमें से तत्व होता है, यौगिक होता है, मिश्रण होता है या फिर विलयन होता है। तो 10 सेकंड का केवल समय आप लोगों को मिलता है और उसके बाद हम लोग यहाँ पर आंसर लगाते हैं। तो सत्तावन नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? यौगिक। विरंजक चूर्ण क्या है? एक यौगिक है। अगला क्वेश्चन, वायु क्या है? अब यहाँ से आपको पूछा गया है वायु क्या है? यौगिक, मिश्रण, द्रव या फिर विलयन। आप लोग 10 सेकंड का समय है आपके लिए और आप लोग इसका आंसर लगाएंगे। वायु क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या है? ये भी एक मिश्रण है, ठीक है, वायु एक मिश्रण है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन धातु होते हुए भी विद्युत का कुचालक है? पिछले जब हमने टेस्ट कराया था तो हमने आपको बताया था कौन सी एक ऐसी अधातु थी जो विद्युत का सुचालक था। अब यहाँ पे धातु है यहाँ पे, ठीक है, इनमें से कौन सी एक ऐसी धातु है जो विद्युत का कुचालक है, मतलब विद्युत का कुचालक। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? एक कुचालक होता है, एक सुचालक होता है। तो ये चीज़ आप लोग जानते होंगे कुचालक और सुचालक क्या होता है। इन्हीं में से अब आपको आंसर बताना है, इनमें से कौन सी ऐसी एक धातु है जो विद्युत का कुचालक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपका? लेड, मतलब सीसा। सीसा एक धातु होते हुए भी विद्युत का कुचालक है। अगला क्वेश्चन, एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बना पदार्थ क्या कहलाता है? एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बना पदार्थ क्या कहलाता है? यौगिक, मिश्रण, द्रव या फिर तत्व। तो ये तो आप लोगों को, सब लोगों को पता होना चाहिए। आप लोग आंसर बताएंगे इसका, सभी लोगों का आंसर सही आना चाहिए, सभी लोग इसका आंसर देंगे।
चलिए टाइम आपका ओवर हो गया है। तो इसका आंसर क्या होगा? तत्व इसका आंसर होगा, ठीक है। एक ही पर, प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बना पदार्थ क्या कहलाता है? तो तत्व कहलाता है। मिश्रण जब दो प्रकार या इससे अधिक हो तब वो मिश्रण कहलाता है। अगला क्वेश्चन, और यौगिक कब कहलाता है? जब कोई एक रेशियो में मिला हुआ हो, जैसे एच टू ओ है, ठीक है, मतलब एच का दो, दो रेशियो एक का इसमें अनुपात है, ठीक है, मतलब हाइड्रोजन के दो अणु होंगे और ऑक्सीजन का एक होगा, तो ये यौगिक बन जाएगा। मतलब फिक्स इसमें रेशियो रहता है तो यौगिक, और दो तीन या और ज़्यादा को मिला करके मिश्रण। और द्रव, जो द्रव तो आप लोग जानते ही होंगे ना, जो लिक्विड होता है वो द्रव, और तत्व क्या होता है उसमें केवल एक प्रकार के ही परमाणुओं से मिलकर वो बना होता है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख लेंगे और जल्दी से अपने ये क्वेश्चन सभी लोग करते हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन ऊष्मा और विद्युत का सुचालक है? दस सेकंड का समय है आपके लिए, आप लोग इसका आंसर देंगे। इनमें से कौन ऊष्मा और विद्युत का सुचालक है? हीरा सुचालक और कुचालक आप लोग समझ रहे हैं ना। सुचालक मतलब सबसे अच्छा, ऐसे आप लोग समझ सकते हैं। कुचालक मतलब आप लोग कैसे समझ सकते हैं, जैसे सुचालक है तो सुचालक का मतलब क्या होता है? विद्युत का सुचालक मतलब विद्युत उसमें सही से जा सकती है, ऐसे आप लोग समझ सकते हैं। कुचालक मतलब ऐसे आप लोग समझ सकते हैं, जैसे एक सुपुत्र होता है एक कुपुत्र होता है, ठीक है। तो अब आप लोग समझ रहे होंगे, ठीक है। सुपुत्र जैसे सुचालक और कुपुत्र जैसे कुचालक, अब आप लोग समझ गए होंगे ना। तो वही यहाँ पे पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन ऊष्मा का, ऊष्मा और विद्युत का सुचालक है? तो इनमें से कौन ऊष्मा और विद्युत का सुचालक है? ग्रेफाइट, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग नोट कर लेंगे। मतलब ग्रेफाइट क्या किस किस का सुचालक है? तो ऊष्मा का भी है और विद्युत का भी ये सुचालक है। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, पेंसिल बनाने के में कार्बन के किस अपर रूप का प्रयोग किया जाता है? ये क्वेश्चन सभी लोगों को आना चाहिए, सभी लोग इस क्वेश्चन को पढ़े होंगे और सभी लोग इसका आंसर देंगे। सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे, सभी लोग इस क्वेश्चन को पढ़े हुए हैं, सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। पेंसिल बनाने में कार्बन के किस अपर रूप का उपयोग किया जाता है? तो सभी लोगों को इसका आंसर पता होना चाहिए, ग्रेफाइट का हम लोग यूज करते हैं। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग इसको सही से नोट कर लेंगे, या जब आपको पीडीएफ मिल जाएगा तो आप लोग वहाँ से नोट कर सकते हैं। पेंसिल बनाने में कार्बन के किस अपर रूप का प्रयोग किया जाता है? तो ग्रेफाइट का। अगला क्वेश्चन, क्लोरोफॉर्म का क्वथनांक क्या है? क्लोरोफॉर्म का क्वथनांक क्या है?
तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर बी 334 केल्विन। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेंगे आप लोग, और तीन चार क्वेश्चन और बचे हुए हैं, वो भी जल्दी जल्दी अभी ख़त्म कर लेते हैं। आप लोग ऐसे ही जुड़े रहेंगे, क्लास को शेयर भी करते रहिए आप लोग। निम्न में कौन कार्बन के अपर रूप हैं? इनमें से कौन सा कार्बन का अपर रूप है? ये आप लोगों को, सब लोगों को पता होना चाहिए क्वेश्चन। दस सेकंड का टाइम है, आप लोग ऑप्शन दें, आंसर लगाएंगे इसका। इनमें से कौन कार्बन का अपर रूप है? हीरा है, या फिर फोलेटिन है, या फिर ग्रेफाइट है, या फिर सभी। तो आप लोगों को पता होगा हीरा तो है ही, ठीक है, ग्रेफाइट के बारे में भी आप लोग सुने होंगे, इसके बारे में नहीं सुने। अगर ऑप्शन सी डी सभी दे रहा है तो ये भी इसका अपर रूप होगा, ऐसे आप लोग ऑप्शन लगा सकते हैं। जब दो मिल रहे हैं तो तीसरा भी होगा, तभी तो सभी सही होगा ना। चलिए ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, लोहे पर भाप की अभिक्रिया से कौन सा गैस उत्पन्न होता है? कोई लोहा है, इस पर हम लोग भाप की अभिक्रिया कराएंगे, ठीक है, भाप यहाँ से भाप की अभिक्रिया करा रहे हैं तो कौन सी गैस निकलेगी इससे, ये क्वेश्चन आपको पूछा गया है। ऑप्शन देखेंगे, hydrogen gas, oxygen gas, ammonia gas या फिर नाइट्रोजन गैस। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा हाइड्रोजन गैस, ठीक है। मतलब कोई लोहे की, ये कोई लोहे का मैटर रखा हुआ है, ठीक है, तो इस पर जब हम लोग भाप की अभिक्रिया कराएंगे तो इससे कौन सी गैस निकलेगी? हाइड्रोजन गैस निकलेगी। अगला क्वेश्चन, कॉपर को वायु में जलाने पर कौन सा यौगिक बनता है? कॉपर को हम लोग वायु में जलाते हैं, कॉपर को जब हम लोग वायु में जलाते हैं, ठीक है, तो कौन सा यौगिक बनता है? यहाँ पे यौगिक की बात की गई है, ठीक है। कॉपर को वायु में जलाने पर कौन सा यौगिक बनता है? Copper hydroxide, copper hydride, copper oxide या इनमें से कोई नहीं या कुछ नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? दस सेकंड का आपका टाइम है, आप लोग दस सेकंड में इसका आंसर दीजिए। चलिए टाइम आपका ओवर, और इसका राइट आंसर क्या है? कॉपर को वायु में जलाने पर कौन सा यौगिक बनता है? तो इसका राइट आंसर आपका सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है, कॉपर ऑक्साइड बनता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, ये केमिस्ट्री में क्वेश्चन ऐसे ही सीधे सीधे पूछे जाते हैं आपके लिए, ठीक है, आपके सीधे सीधे क्वेश्चन ऐसे ही पूछ ले जाते हैं। मेरठ क्वेश्चन जब आपका पेपर बनाता है या सी ए से बनाता है तो सीधे सीधे क्वेश्चन पूछता है, ज़्यादातर सीधे क्वेश्चन आपको मिलेंगे, ठीक है। तो आप लोग ज़्यादा टेंशन नहीं लेंगे, आप लोग अपना जो यहाँ पे मिल रहा है उस पर ध्यान देंगे। अगला क्वेश्चन आप लोग देखेंगे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव होता है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, इसको लिख लेंगे, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। अब आप लोग इसका आंसर देंगे, कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव होता है? तो इनमें से कौन सा है? पारा, एल्यूमिनियम, ब्रोमीन या फिर तांबा।
तो इसका राइट आंसर है ब्रोमीन, ठीक है। ब्रोमीन एक ऐसा अधातु है जो कमरे के तापमान पर द्रव होता है, ठीक है। मतलब अधातु तो ठोस होनी चाहिए ना, या धातु अधातु ठोस होनी चाहिए, तो ये आपका लिक्विड अवस्था में पाया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन, ताम्र एवं टीन के मिश्र धातु को क्या कहते हैं? ताम्र एवं टीन के मिश्र धातु को हम लोग क्या कहते हैं, ये आप लोगों को पता नहीं होगा तो कांसा कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन। इनमें से कौन सी धातु द्रव अवस्था में पाई जाती है? इनमें से कौन सी धातु द्रव अवस्था में पाई जाती है? इसका राइट आंसर क्या होगा, सभी लोग इसको बताएंगे और ज़्यादातर लोगों को पता होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट कर लेंगे आप लोग, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इनमें से कौन सी धातु द्रव अवस्था में पाई जाती है? एक ये केवल अकेली ऐसी धातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है। वैसे सभी धातुएं कौन से अवस्था में होती हैं? तो सॉलिड अवस्था में सभी धातुएं होती हैं। इनमें से एक, एक ही है ऐसी जो आपकी लिक्विड में पाई जाती है। तो लिक्विड में कौन सी है? लोहा, मरकरी, चांदी या फिर अन्य। तो आप लोगों को पता होगा मरकरी, ठीक है, एच जी इसको डिनोट करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन और आज की आपकी क्लास का लास्ट क्वेश्चन है ये। सोडियम, लिथियम, कैल्शियम और निकेल में से किस धातु को चाकू से काटा जा सकता है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। सोडियम, लिथियम, कैल्शियम और निकेल में से किस धातु को चाकू से काटा जा सकता है? क्वेश्चन ऐसे पूछ लिया जाता है कि इनमें से किस धातु को चाकू से काट लिया जाता है। आप लोग अगर कॉपी पेन लेकर बैठे हैं तो एक क्वेश्चन लिख लेंगे कि इनमें से, या सीधे सीधे क्वेश्चन लिख देंगे, किस धातु को चाकू से काटा जा सकता है, किस धातु को चाकू से काटा जा सकता है। तो इसका आंसर आप लोग लिख लेंगे सोडियम, ठीक है। सोडियम एक ऐसी धातु होती है जिसको हम लोग चाकू से काट सकते हैं, ठीक है। वैसे कोई भी धातु ऐसी नहीं होती है जिसको हम चाकू से काट दें, जैसे लोहा है इसको आप लोग चाकू से काट सकते हैं, तो नहीं काट सकते हैं। ऐसे ही लोहे की जगह क्या है, सोडियम, तो इसको हम लोग चाकू से काट सकते हैं, ठीक है। तो आज की क्लास आपकी पांच क्वेश्चन और हैं, चलो पांच क्वेश्चन और कर ले रहे हैं। मैग्नीशियम के दहन से जो उत्पादक बनते हैं वह, यहाँ पे सही से आप लोग एक बार दोबारा रीड कर लेंगे और आंसर देंगे। मैग्नीशियम के दहन से जो उत्पादक बनते हैं, मतलब मैग्नीशियम को जब हम लोग जलाएंगे मैग्नीशियम को, तो कौन सा उत्पादक बनेगा? मतलब मैग्नीशियम को जलाने से क्या बनता है? अम्लीय कोई उत्पादक जो बनेगा वो अम्लीय होगा, उदासीन होगा, क्षारीय होगा या सभी होगा। तो इसका राइट आंसर आप लोग बताएंगे क्या होगा। इसका राइट आंसर क्षारीय होगा, ठीक है। मतलब मैग्नीशियम के दहन से जो उत्पादक बनता है वो कैसा होता है? क्षारीय होता है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख लेंगे, 72 नंबर क्वेश्चन।
एक धातु के टुकड़े से पतले तार खींचे जा सकते हैं, यह धातु के किस गुणधर्म के लिए उत्तरदायी है? एक धातु के टुकड़े से पतले तार खींचे जा सकते हैं, मतलब एक धातु है कोई, उसके टुकड़े कर देंगे तो पतले तार खींचे जा सकते हैं उससे। यह धातु के किस गुणधर्म के लिए उत्तरदायी है? जब उससे कोई धातु है उससे तार खींचे जा सकते हैं, ठीक है। तो अब ये पूछा है यह धातु के किस गुणधर्म के लिए उत्तरदायी है? तन्यता, कठोरता, अगाधवर्णीयता या चालकता। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा तन्यता, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, 75 तक आप आज आप लोग कर लेंगे यहाँ पे, और अगले जो 25 क्वेश्चन बचेंगे वो आपको अगले टेस्ट में करा दिए जाएंगे। एल्यूमिना का विद्युत अपघटन करने पर एनोड पर कौन सी गैस जमा होती है? एल्यूमिना का विद्युत अपघटन करने पर एनोड पर कौन सी गैस जमा होती है? ठीक है, एक एनोड होता है, एक कैथोड होता है, ठीक है। तो एनोड पर आपको पूछा गया है, तो एनोड पर कौन सी गैस आपकी जो है जमा होती है? इनमें से आपका कौन सा आंसर सही है? तो ऑक्सीजन गैस आपकी सही है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सही से याद कर लेंगे आप लोग। एल्यूमिना का विद्युत अपघटन करने पर एनोड पर कौन सी गैस जमा होती है? तो ऑक्सीजन गैस। आज की वीडियो का और ला, सेकंड लास्ट क्वेश्चन, मुंह साफ करने के लिए किस प्रकार के मंजन का व्यवहार करना चाहिए जिससे कि दंत क्षय रोका जा सके? मतलब मुंह साफ करने के लिए ऐस कौन से प्रकार का मंजन का प्रयोग करें जिससे कि हमारे दांत खराब ना हो? अम्लीय दंत मंजन, क्षारीय दंत मंजन, उदासीन दंत मंजन या सभी। दांत साफ करने के लिए हमको कैसा दंत मंजन यूज करना चाहिए? तो आप लोगों को पता होगा क्षारीय दंत मंजन, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, नींबू के रस का पीएच मान लगभग कितना होता है? नींबू के रस का पीएच मान लगभग कितना होता है? ये सभी लोग इसका आंसर देंगे। हम यहाँ पे देख रहे हैं कौन सही आंसर देगा। 10 सेकंड का टाइम है, आप सभी लोग आंसर दीजिए। नींबू के रस का पीएच मान लगभग कितना होता है? नींबू के पीएच, नींबू के रस का पीएच मान सभी लोगों को पता होगा। जो नींबू का रस होता है वो कैसा होता है, अम्लीय होता है या क्षारीय होता है? तो आप लोगों को पता होगा ये जो होता है वो अम्लीय होता है, ठीक है, क्षारीय नहीं होता है। तो अम्लीय, अब इसमें आपको एक ऑप्शन दे रखा है अम्लीय वाला, वो ये आप लोग लगा देंगे। तो नींबू के रस का पीएच मान कितना होता है? 2.2, ठीक है। तो आज की क्लास आपकी यहीं तक है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को क्लास समझ में आई होगी, अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। अपने जितने भी आपके ग्रुप बने हुए हैं, व्हाट्सएप ग्रुप या फिर आप लोग किसी भी टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं या चैनल बनाए हुए हैं, उसमें आप लोग इसको शेयर कर देंगे, ठीक है, जिससे कि और लोग भी इसका कुछ यूज कर सकें, ठीक है।
और उनका भी अच्छी जगह कहीं सिलेक्शन हो जाए। आप लोग हमें सपोर्ट करने के लिए केवल एक काम कर सकते हैं, इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अब आपको और दूसरी क्लास में, तब तक के लिए आप लोग ऐसे ही जुड़े रहेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।